हेलो मेरे क्रांतिकारी बच्चों, कैसे हैं आप लोग? वो घड़ी आ चुकी है जिसका बहुत दिन से इंतजार था। एएमयू ने अपने फॉर्म्स निकाल दिए हैं, लास्ट डेट फॉर्म की आ चुकी है। डेट अभी टेस्ट की डिस्प्ले नहीं की गई है, कोई भी ये नहीं बता सकता कि इस डेट में टेस्ट होगा। मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल में पहुंच चुका है टेस्ट, ये चीज आप लोग को याद रखनी पड़ेगी। जो गलतियां ज्यादातर बच्चे कर देते हैं जिसकी वजह से फॉर्म हो जाता है कैंसिल, वो गलती आप लोग मत करिएगा। तो देखते रहिए मुझे जरा कि क्या-क्या चीजें करनी है, कितनी सीट्स हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं, वो सारी चीजें हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने जरा कि ये सब वो बच्चे हैं जिन्होंने कोचिंग करी है हम लोगों के साथ और नाम इन लोगों का आ चुका है। तो जरा हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट एंट्रेंस की। तो फर्स्ट एंट्रेंस की अगर बात करी जाए तो सबसे पहली चीज कि जो सीट्स हैं वो कितनी हैं। तो याद रखिएगा बॉयज के लिए जो सीट्स हैं इंग्लिश मीडियम में फर्स्ट एंट्रेंस के लिए वो है 140 और उर्दू के लिए है सिर्फ 45। अगर गर्ल्स की बात करी जाए तो 140 सीट्स हैं इंग्लिश मीडियम वाली गर्ल्स के लिए और 130 सीट्स हैं उर्दू के लिए। दो स्कूल कंबाइन करके बनाते हैं उर्दू मीडियम का फर्स्ट एंट्रेंस के लिए, फर्स्ट क्लास के लिए। बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है कि एज कितनी होगी। मैंने यहां लिख दिया है बेटा एज, इस एज से फर्स्ट अप्रैल 2017 से लेकर 31 मार्च 2009 तक अगर कोई बीच में इसके पैदा हुआ होगा तो वही एलिजिबल है फर्स्ट एंट्रेंस के लिए। लास्ट डेट जो फॉर्म भरने की है विदाउट लेट फीस, इसके बाद एक हफ्ता और मिलेगा लेट फीस के लिए, लेकिन कोशिश करिए कि आप लोग इसी डेट में भर दें। इसकी जो रजिस्ट्रेशन फीस है, मतलब जो फॉर्म की फीस है, वो साढ़े छह सौ रुपए है। क्या क्या आता है फर्स्ट के एंट्रेंस के लिए? फर्स्ट के एंट्रेंस के लिए हमारे पास बेसिक जो हम लोग नर्सरी और केजी में पढ़ते हैं वही सब चीज आती हैं। फ्रूट्स नेम, मंथ्स नेम और नंबर को ऐड करना, मल्टीप्लाई करना, टेबल आ जाती है। तो पहले होता है उसका टेस्ट, उसके बाद होता है इंटरव्यू। जो टेस्ट में क्वालिफाई होता है उसी को इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं सिक्स क्लास में क्या होने वाला है। तो सिक्स क्लास के लिए अगर हम देखें तो जो सीट्स हैं हमारे पास इंग्लिश मीडियम की वो है 80 और उर्दू मीडियम के लिए है हमारे पास 40। गर्ल्स के लिए बात करी जाए तो 40 इंग्लिश की सीट्स हैं और 45 है हमारे पास उर्दू की सीट्स। सिक्स के एंट्रेंस की लास्ट डेट सेम है, लेकिन फीस में थोड़ा सा इंक्रीमेंट है पचास रुपए का। डेट अगर इससे बीच में है, अगर डेट इसके बीच में है वही बच्चा एलिजिबल होगा। याद रखिएगा ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है। एक दिन भी अगर आगे पीछे हुआ तो उस बच्चे को टेस्ट नहीं देने दिया जाता है। तो आप लोग याद रखिएगा बेटा ये चीज।
अब जरा देखते हैं मार्क्स। जो सिलेबस है हमारे पास उसमें जो रिटन टेस्ट होगा वो होगा 85 मार्क्स का, जिसमें 25 मार्क्स की लैंग्वेज होती हैं ये तीनों। उसके बाद मार्क, उसके बाद साइंस का होगा हमारे पास 30 नंबर का और मैथ्स का होगा हमारे पास 30 नंबर का। तो टोटल होता है ये 85। जो इस टेस्ट में क्वालिफाई होता है उसी को ये इंटरव्यू देने के लिए परमिशन मिलती है। तो याद रखिएगा, ये टेस्ट जो क्वालिफाई करेगा उसी को ये इंटरव्यू देने दिया जाता है। कॉल लेटर या लिस्ट आती है पहले, तो जो टेस्ट में क्वालिफाई होते हैं बच्चे उन्हीं को इंटरव्यू देने दिया जाएगा और कोई नहीं दे सकता। सब बच्चे नहीं देते, ये 15 मार्क्स का सबके लिए नहीं होता है। जो एलिजिबल होगा इसमें क्वालिफाई कर लेगा उसके लिए होता है। <clears throat> नाइन्थ के एंट्रेंस के लिए जो लास्ट डेट है वो सेम है। बॉयज के लिए जो सीट्स हैं उर्दू मीडियम नहीं है नाइन्थ क्लास के लिए, ये बात सब लोग याद रखिएगा। बहुत सारे बच्चे जो उर्दू मीडियम के लिए जाना चाहते हैं तो वो यहाँ नहीं जा सकते, इंग्लिश मीडियम में ही उनको करना पड़ेगा। इंग्लिश मीडियम के लिए जो गर्ल्स की सीट है वो 180 है। एज क्राइटेरिया हमारे पास ये है, एज क्राइटेरिया ये है। किस तरह से करनी है तैयारी, कौन-कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा बाद में। अभी जरा फॉर्म को फिल करना हम लोग सीखेंगे कि कैसे करना है फॉर्म को फिल। उससे पहले समझ लेते हैं कि इंटरव्यू और ये जिस तरह से साइंस का होता है वैसे ही नाइन्थ के एंट्रेंस के लिए भी होता है, सेम कंडीशन होती है। सिलेबस होता है वही जो हम लोगों ने सेवेंथ और एट्थ में पढ़ा है। तो नाइन्थ क्लास वालों के लिए सेवेंथ और एट्थ की चीज आती है साइंस और मैथ्स की, ठीक है। हिंदी और उर्दू में जो ग्रामर होती है और जो बेसिक चीजें होती हैं वही आती हैं। इंग्लिश में हमारे पास प्रीपोजिशंस आते हैं, टेंसेस आते हैं और जो ग्रामर होती है वही आती है। तो जरा समझते हैं कि कम हमें फॉर्म कैसे भरना है। तो सबसे पहले करना है हमें रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन करना है कैसे, जरा समझ लेते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए हमें करना क्या है, <clears throat> रजिस्ट्रेशन के लिए हमें करना है ये कि सबसे पहले अपना यूजर नेम करना है सिलेक्ट। यूजर नेम करना है सिलेक्ट। बहुत बार अगर कोई प्रोफेशनल कंप्यूटर वाला है जो फॉर्म भरेगा तो वो ये सब चीजें आपसे नहीं मांगेगा, ठीक है। कभी-कभी मांगते हैं, कभी-कभी वो अपना ही नाम से रजिस्ट्रेशन कर देते हैं। तो अगर हम पासवर्ड मांगेंगे तो हमें पासवर्ड करना पड़ेगा। यूजर नेम में हमेशा अपना नाम सिलेक्ट करना है, फिर अपनी ईमेल डालनी है और यहाँ हमें डालना है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे वो भी देखते हैं जरा, और क्या ऐसी चीजें होंगी जिससे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा वो भी देखेंगे लास्ट में। बेटा हम लोग अभी पहले समझते हैं क्या-क्या चीजें चाहिए। हमें फोटोग्राफ चाहिए होगा, उसकी स्कैन कॉपी लगेगी। फोटो को स्कैन किया जाएगा, कंप्यूटर जिसके आप लोग जाएँगे साइबर कैफे में वो आपका काम ये कर देगा। फोटो को करेगा स्कैन, आपके सिग्नेचर, सिग्नेचर जो आप लोग यहाँ लगाएँ, जो इसमें स्कैन करवाएँगे वही होना चाहिए। थंब इंप्रेशन जाना है, ठीक है। थंब इंप्रेशन आप लोगों का जाना है तो उसका फोटो आप लोग एक कागज पे निशान बनाएंगे, इंप्रेशन देंगे, वो स्कैन होके पहुंचेगा। याद रखिएगा दोनों चीजें सेम होनी चाहिए, साइन भी सेम होने चाहिए ताकि कैंसिल ना हो जाए form. Date of birth certificate आपका लगेगा और मार्कशीट लगेगी। बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम रहती है कि मार्कशीट हम तो फिफ्थ में हैं या हम तो अभी एट में हैं, तो हम मार्कशीट एट क्लास की नहीं लगा सकते या फिफ्थ क्लास की नहीं लगा सकते। तो याद रखिएगा उस केस में आपको फोर्थ क्लास की या सेवेंथ क्लास की मार्कशीट लगानी पड़ेगी ताकि आपको ये पता चल जाए जो एएमयू है उसको कि आप लोग कौन से स्कूल से पढ़ाई कर रहे हैं। तो जरा समझ लीजिए कि फॉर्म कैसे हो सकता है कैंसिल, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा कि कैसे हो सकता है कैंसिल। तो कैंसिल के लिए जरा क्राइटेरिया देख लेते हैं कि कैंसिल होने के क्या-क्या चीजें हैं जो कि हो सकता है कैंसिल। तो इनकम्प्लीट अगर रह गया, अगर हमारा फॉर्म इनकम्प्लीट रह गया, हमने कोई भी चीज, ज्यादातर बच्चे फोटो नहीं लगाते या गलती कर देते हैं, अपने साइन नहीं करते, तो उस केस में रिजेक्ट हो सकता है। अगर not submitted on prescribe form, ठीक है, जो हम फॉर्म हमने दिया है उसके बजाय हमने दूसरी जगह वो चीजें लगा दी, मान लीजिए कि फोटो है या जो भी चीजें हैं या फीस जमा नहीं करी, submitted without the online payment और submitted after the last date, last date के बाद अगर किया तब भी नहीं हो सकता। एक दिन भी अगर लेट होगा तो फॉर्म रिसीव नहीं हो पाता। तो ये सारी चीजें बेटा आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों के लिए मैं वीडियोस बेटा लेकर आता रहूंगा। आप लोग को किस तरीके की वीडियोस चाहिए, कौन सा टॉपिक आप लोगों को मुश्किल लगता है, आप लोग कमेंट में मुझे बता सकते हैं। एएमयू से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग मुझसे जरूर कॉन्टेक्ट करिएगा। Thank you.